नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ। इसराइल हमास युद्ध तेज होने के बीच विदेश मंत्री एस जयशंकर ने स्थिति को शनिवार को बहुत जटिल करार दिया। उन्होंने दोनों पक्षों के बीच मानवीय संघर्ष विराम के लिए हाल में संयुक्त राष्ट्र महासभा में लाए गए प्रस्ताव पर मतदान से भारत के दूर रहने के फैसले को उचित ठहराया। जयशंकर ने इजरायली शहरों पर हमास द्वारा 7 अक्टूबर को किए गए हमलों को आतंकवाद करार दिया। साथ ही फिलिस्तीन मुद्दे का वार्ता के जरिए द्विराष्ट्र समाधान निकालने का समर्थन किया। उन्होंने हिंदुस्तान टाइम्स लीडरशिप समिट में कहा, मैं इस निष्कर्ष पर पहुंचा हूं कि यह एक बहुत ही जटिल स्थिति है, लेकिन कई सारी संभावनाएं हैं जो पूरी तरह से स्पष्ट नहीं है। अच्छी संभावनाएं नजर नहीं आ रही। यह पूछे जाने पर कि क्या मौजूदा संकट आई टू you to समूह के तहत की गई पहल और महत्वाकांक्षी भारत पश्चिम एशिया यूरोप आर्थिक गलियारा परियोजना के क्रियान्वयन को प्रभावित करेगा, जयशंकर ने कहा कि निश्चित या यहां तक कि कोई अर्धनिश्चित निष्कर्ष निकालना जल्दबाजी होगी। उन्होंने कहा, निश्चित रूप से अप्रत्याशित समस्याएं गंभीर प्रकृति की भी हो सकती है और हम अभी ऐसा देख रहे हैं, और अगर आपके पास कोई बड़ा लक्ष्य और बड़ी योजना है तो आप तुरंत उस पर पुनर्विचार करना शुरू कर देते हैं। विदेश मंत्री ने कहा, मुझे लगता है कि आपने अपना मास्टर प्लान आगे बढ़ाना जारी रखा है। आप काम करते हैं, वहाँ जो भी कुछ घटित हुआ उस पर भी आप साथ-साथ प्रतिक्रिया देते हैं। उन्होंने हमास-इजरायल संघर्ष पर संयुक्त राष्ट्र महासभा में लाए गए प्रस्ताव पर मतदान से दूर रहने के फैसले को भी उचित ठहराया। जयशंकर ने कहा, अगर आप औसत भारतीय से पूछेंगे तो आतंकवाद एक ऐसा मुद्दा है जो लोगों के दिल के बहुत करीब है, क्योंकि बहुत कम देश या समाज आतंकवाद से उतने पीड़ित हैं जितने कि हम पीड़ित हैं। उन्होंने कहा, जब आगे के घटनाक्रम हुए और इजरायली गाजा की ओर बढ़ गए तो मुझे लगता है कि हमने सैद्धांतिक रूप से ये भी माना कि जो भी कार्रवाई की जाए उसमें अंतर्राष्ट्रीय मानवीय कानून का अवश्य पालन किया जाना चाहिए। संयुक्त राष्ट्र महासभा ने पिछले सप्ताह गाजा पट्टी में इजरायली सैनिकों और हमास के बीच तत्काल एवं टिकाऊ मानवीय संघर्ष विराम के प्रस्ताव को अपनाया था।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।